So hello guys, welcome back with another video और आप सभी का तहे दिल से स्वागत है। सो अभी दुर्गा पूजा का टाइम चल रहा है और दुर्गा पूजा में वेस्ट बंगाल में आप लोगों को मालूम ही होगा कि बहुत ही अच्छे अच्छे पंडाल बनाए जाते हैं। तो अभी आज सप्तमी का दिन है, सो हम लोग जा रहे हैं दुर्गापुर, क्योंकि वहाँ पर one of the best pandal बनाए गए हैं इस वक्त। तो हम लोग भी जाने वाले हैं और साथ ही उसे अच्छे से एक्सप्लोर करेंगे। तो चलिए मिलते हैं वीडियो में। तो अभी हम लोग आ गए हैं दुर्गापुर चतुरंगो। तो यहाँ का जो पंडाल है, सभी लोग जो भी यहाँ पर अभी घूमने आए हैं मेरे जान पहचान के, वो लोग बोल रहे हैं कि यहाँ का जो पंडाल है वो बहुत ही बढ़िया बनाया गया है। और हम लोग भी बस जाकर अब देख ही लेते हैं कि क्या वो लोग जो बोल रहे थे उस बात में कितनी सच्चाई है। और सच्चाई तो होगी ही, क्योंकि यहाँ पर जो पंडाल बनता है वो बढ़िया ही बनता है। और इस बार देखते हैं क्या बनाया गया है। सो अभी हम लोग आ चुके हैं चतुरंगो और यहाँ पर आप भीड़ देख सकते हो कि बहुत ही ज़्यादा भीड़ लग चुकी है ऑलरेडी यहाँ पर। तो सही मायनों में यार जैसा बोला गया था बिल्कुल वैसा ही है देखने में, बहुत ही खूबसूरत लग रहा है और बहुत ही अच्छे से देखेंगे और भी अंदर जाकर। सो यहाँ से अब हम लोग चलेंगे अंदर। यहाँ पर देखिए कितने अच्छे से इन हाथियों को बनाया गया है। और अब ये अंदर भीड़ कुछ ज़्यादा ही है और अंदर आप देख सकते हैं कि अंदर ये और भी ज़्यादा खूबसूरत लग रहा है यहाँ से अंदर आने के बाद। ये देखिए पूरा एकदम महल जैसा लग रहा है और भीड़ भी उसी तरह है, बहुत ही ज़्यादा है। तो और ये रहा मतलब अंदर का नज़ारा, मूर्ति है यहाँ पर बहुत ही अच्छे से सजाया गया है। और अब चलिए इसके बाद चलते हैं दूसरी जगह जाएंगे अब हम लोग इसके बाद सेपको, वो भी एक दुर्गापुर का एरिया है। तो चलिए अब वहाँ चलते हैं। आने का तो आ गए, बट हम लोग यहाँ आकर जाम में भी फंस चुके हैं।
1 minute 37 seconds later.
So finally अभी हम लोग सेपको में आ गए हैं और यहाँ पर आप देख रहे हैं कि सभी को लाइन में खड़ा किया गया है, क्योंकि अगर डायरेक्टली छोड़ दिया जाए तो बहुत ज़्यादा भीड़ जो है उसे काबू कर पाना मुश्किल हो जाएगा, इस वजह से भी। आखिरकार आधे घंटे की लाइन के बाद आने का मौका मिला।
लाइन में भले ही बहुत ज़्यादा वेट करना पड़ा हो, लेकिन अब यहाँ पर ये देखने में जो मज़ा आ रहा है ना वो बहुत ही अलग है, क्योंकि ये बहुत ही अच्छे सजाया गया है। चूँकि भीड़ तो बहुत ही ज़्यादा है, बट यहाँ देखिए ये लाइटिंग और जो पंडाल बनाया गया है ये बहुत ही अच्छा लग रहा है। हालांकि ये बाहर का जो पंडाल है ये बाहर से ऐसा है और अभी हम लोग इसके अंदर भी जाएंगे। पूरा येलो बैकग्राउंड है एकदम बहुत ही अच्छे से, और बहुत ही छोटे छोटे ये देखिए यहाँ पर मतलब खिलौने बोल सकते हो या जो भी आप बोलो रखा गया है। अब ये है अंदर कुछ ऐसा। सो ये देखिए अंदर तो ये और भी ज़्यादा ही खूबसूरत लग रहा है। चलिए अब इसके बाद चलते हैं दूसरी जगह, फूलझोड़ चलेंगे। सो अभी आ गए हैं फूलझोड़ और ये देखिए हाँ लाइटिंग वाइटिंग जो बनाया गया है बहुत ही अच्छा लग रहा है देखने में, और बहुत सारे लोग जा रहे हैं, भीड़ आप देख ही सकते हो, बैरिकेड भी दिए गए हैं। हो सकता है साउंड यहाँ ना आ जाए बट, और यहाँ पर भी लाइन लगाकर ही जाना पड़ रहा है क्योंकि भीड़ यहाँ पर भी कुछ ज़्यादा ही है, आप देख ही रहे हो सामने। और ये है फूलझोड़ का पंडाल। हालांकि पिछले साल के मुकाबले ये थोड़ा इस बार फीका फीका है, और ये पूरी तरीके से वुड मतलब जो लकड़ी होती है उसी के थ्रू ही बनाया गया है। तो ये एक बहुत ही अच्छा सा मतलब एक्सपेरिमेंट बोलो या जो भी, बट किया गया है यहाँ पर। और यहाँ देखिए लोग लाइन लगाकर ही आ रहे हैं। सो चलिए अंदर, और अंदर से यहाँ पर देखिए सारी जो चीज़ें हैं जो भी पंडाल बनाया गया है पूरी तरीके से लकड़ी से ही बनाया गया है, और लाइटिंग भी बहुत ही कमाल अच्छा लग रहा है। भीड़ बहुत ज़्यादा है और कुछ देख पाना बहुत मुश्किल हो जा रहा है। हाँ सो ये है अंदर का नज़ारा और बहुत ही ज़्यादा भीड़ है, वीडियो बनाने में भी बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही है। तो अब इसके बाद जाएंगे डायरेक्ट अंबुजा सिटी सेंटर। सो ये है अंबुजा सिटी सेंटर के पास ही है जस्ट। सो और पिछले साल इसी जगह पर जो पंडाल बनाया गया था वो दुर्गापुर में टॉप 1 पर था, और इस बार भी लगता है शायद टॉप 1 ही होगा क्योंकि बहुत ही अच्छा एकदम पूरे महल की तरफ बनाया गया है। तो अभी हम लोग आ चुके हैं अंबुजा। अंबुजा में यहाँ पर ये वन ऑफ the best मतलब जो दुर्गापुर का पंडाल होता है यहाँ पर बनाया जाता है।
जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं बहुत ही ज़्यादा अच्छा। एक्चुअली तो कुछ सुनाई दे पाना बहुत ही मुश्किल है, बट हाँ ठीक है। मैं कोशिश करूँगा साउंड जितनी ज़्यादा क्लियर हो पाए दिखाने के लिए, सॉरी I mean बोलने के लिए। अब चलिए आप लोगों को अंदर लेकर चलता हूँ। और यहाँ पर भीड़ तो है ही, मूर्ति आप लोग देखो, मूर्ति बहुत ज़्यादा अच्छी है। इसके साथ ही हमारे रतन टाटा सर जो हैं उनके लिए यहाँ पर एक श्रद्धांजलि के तौर पर उनकी फ़ोटो को रखा गया है। बहुत सारे लोग यहाँ पर भी आ रहे हैं, देख रहे हैं। उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर एक डांस के प्रोग्राम के तौर पर यहाँ पर भी है। और इसी के साथ ही दोस्तों बस जो वीडियो यहीं पर मैं एंड करना चाहूँगा। और हो सके तो अगर पसंद आई हो थोड़ी सी भी तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। इसी के साथ ही मिलेंगे अगली वीडियो में कुछ और अच्छे टॉपिक के साथ, अच्छी वीडियो के साथ।